नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने ही चैनल MASTERMIND पे। साथियों, ये मॉडल प्रैक्टिस सेट नंबर आठ है जो कि Kiran Publication से ली गई है और एक से लेकर के चालीस तक मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चन हमने कम्युनिटी बॉक्स में लगा दिया है। अगर आप उनको नहीं बनाए हैं तो लिंक पर क्लिक करके वहाँ से आप डाउनलोड करके बना लीजिए एक बार। मैथ और रीजनिंग के वहाँ के प्रश्न हमने लगा दिया है। आइए शुरू करते हैं इकतालीस से। पहला क्वेश्चन जो कि आपके स्क्रीन पर कहा जा रहा है कि केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान काजरी में स्थित है। तो केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान काजरी कहाँ स्थित है पूछा जा रहा है। तो ये कहाँ स्थित है? तो ये जोधपुर में स्थित है, इसको ध्यान रखिए। कहाँ? जोधपुर में स्थित है। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो को देखते हैं। कहा जा रहा है कि डबल फॉल्ट शब्द किस खेल से जुड़ा हुआ है? तो डबल फॉल्ट जो है का मतलब होता है दूसरी सर्विस पर भी फॉल्ट मारना। ये जो है किस खेल से जुड़ा हुआ है? तो ये लॉन टेनिस से जुड़ा हुआ है, इसको ध्यान रखिए। क्या चीज़ से? लॉन टेनिस से। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतालीस को बनाते हैं। इसको और छोटा किया जाए तैंतालीस को। देखिए तैंतालीस में जो है कहा जा रहा है कथन और कारण है, और कथन कारण में दे रखा है। जरा हम लोग इसको देखेंगे। कथन एक क्या कह रहा है? कथन एक कह रहा है कि मोटर वाहनों में ईंधन के रूप में डीजल और पेट्रोल का स्थान अब सीएनजी यानी कि संपीड़ित प्राकृतिक गैस ले रही है। और कथन आर में कह रहा है कि सीएनजी सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइडों का उत्पादन अल्प मात्रा में करती है, साथ ही सीएनजी एक अधिक स्वच्छ इंजन है, स्वच्छ ईंधन है। तो देखा जाए पहला कथन में है कि मोटर वाहनों में ईंधन के रूप में डीजल और पेट्रोल का स्थान अब सीएनजी गैस ले रही है, तो एकदम बात सही है। अब उसको समाप्त किया जा रहा है प्रदूषण की वजह से, इससे कम प्रदूषण होता है सीएनजी से, तो ये भी कथन आपका ए सही है। दूसरा कह रहा है सीएनजी सल्फर और नाइट्रोजन के नाइट्रोजन के ऑक्साइड का उत्पादन अल्प मात्रा में करती है, साथ ही सीएनजी एक अधिक स्वच्छ ईंधन है, तो ये भी बात सही है। तो क्या हो जाएगा, एक और दोनों सही है और आर ए का सही व्याख्या करता है, तो ऑप्शन नंबर एक इसका सही हो जाएगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौवालीस को देखते हैं। चौवालीस में क्या कहा जा रहा है कि यह गैस मौसम के गुब्बारे में भी भरी जाती है। कौन सा जो गैस है गुब्बारे में भरी जाती है? तो हीलियम गैस को जो है गुब्बारे में भरी जाती है, इसको ध्यान रखिए। क्या हो जाएगा? हीलियम। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतालीस को बनाते हैं। कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन जो है भारत में पारिस्थितिकी असंतुलन का मुख्य कारण है? तो भारत में पारिस्थितिकी असंतुलन का मुख्य कारण व्यापक रूप से क्या हो गया है? वनों की कटाई के कारण हो गया है। हम लोग अनाधुन क्या कर रहे हैं? वनों की कटाई कर रहे हैं, जिसके कारण जो है मरुस्थलीकरण की प्रवृत्ति बढ़ रही है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? वनों की कटाई। आगे हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर छियालीस को बनाएंगे। बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो महात्मा बुद्ध का जो है जन्म लुम्बिनी में हुआ था, ध्यान रखिएगा। कहाँ हुआ था? लुम्बिनी में हुआ था। क्या हो जाएगा? लुम्बिनी। आगे हम लोग बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस को बनाते हैं। सैंतालीस को देखिए क्या कहा जा रहा है कि कौन सा शहर जो है भारत का पहला बुलेट ट्रेन स्टेशन बनने के लिए तैयार है? तो कौन सा शहर? तो गुजरात में पड़ता है कौन? सूरत, जो कि बिजनेस हब है सूरत, ध्यान रखिएगा, बिजनेस का ये हब है। यहाँ जो है पहला बुलेट ट्रेन स्टेशन बनाने के लिए तैयार हो रहा है, ध्यान रखिएगा। क्या हो जाएगा? सूरत। आगे हम लोग बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर अड़तालीस को बनाते हैं। विश्व की सबसे गहरी झील कौन है? तो विश्व की सबसे गहरी झील कौन है? तो बैकाल झील है, ध्यान रखिए। कौन है? बैकाल झील है, जिसकी जो है एक हज़ार छः सौ बयालीस मीटर की अधिकतम गहराई के साथ जो है ये कहाँ है बैकाल झील? रूस की सबसे गहरी झील है, ध्यान रखिएगा। कहाँ है? तो रूस में है बैकाल झील। इसकी जो है गहराई कितनी है? एक हज़ार छः सौ बयालीस मीटर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर उनचास को बनाते हैं। लोक लोकतक झील जो है किस राज्य में स्थित है पूछा जा रहा है। तो लोकतक झील जो है ये मणिपुर के मोइरंग के पास स्थित है, ध्यान रखिए। कहाँ हो जाएगा? मणिपुर के मोइरंग के पास स्थित है। तो कहाँ हो जाएगा इसका आंसर? मणिपुर। अगर जगह का स्थान पूछता तो क्या हो जाता है? मणिपुर में कहाँ? तो मोइरंग, ध्यान रखिएगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पचास को बनाते हैं। अब लोग दूध जो है डेली खाते हैं, उसी से क्वेश्चन है। कहा जा रहा है कि दूध दूध को जो है सूक्ष्म जीवों से मुक्त करने के लिए पाश्चरीकरण की प्रक्रिया में निम्नलिखित में से क्या किया जाता है? ऑप्शन देखते हैं क्या क्या किया जा रहा है। कहा जा रहा है कि दूध को जो है सत्तर डिग्री सेंटीग्रेड पर पंद्रह से तीस सेकंड के लिए गर्म करते हैं और फिर जो है एकाएक ठंडा करते हैं और उसका भंडारण कर लेते हैं। दूसरा ऑप्शन दे रखा है दूध को जो है सौ डिग्री सेंटीग्रेड पर चार से पाँच मिनट तक उबालते हैं तथा एकाएक जो है ठंडा करके उसका भंडारण करते हैं। और तीसरा ऑप्शन दे रखा है कि दूध को जो है जीरो सेंटीग्रेड पर ठंडा करके एकाएक जो है भंडारण कर लेते हैं। और चौथा ऑप्शन दे रखा है कि दूध को पचास डिग्री सेंटीग्रेड पर तीन मिनट तक गर्म करके उसका मलाई निकाल लिया जाता है, फिर बिना ठंडा किए दूध का भंडारण कर दिया जाता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा ये पूछा जा रहा है। तो पाश्चरीकरण की प्रक्रिया में क्या होता है कि जीवाणु रहित करने के लिए इसको जो है दूध को लगभग सत्तर डिग्री सेल्सियस पर पंद्रह से तीस सेकंड के लिए उच्च ताप पर गर्म किया जाता है और फिर इसे अचानक पचास डिग्री सेल्सियस पर जो है ठंडा करके स्टोर कर लिया जाता है। तो क्या हो जाएगा, दूध को जो है सत्तर डिग्री सेंटीग्रेड पर पंद्रह से तीस सेकंड तक क्या करते हैं, गर्म करते हैं और फिर इसको ठंडा किया जाता है पचास डिग्री सेंटीग्रेड पे। तो ध्यान रखिएगा क्या हो जाएगा इसका आंसर ऑप्शन नंबर एक। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इक्यावन को देखते हैं।
इक्यावन को बनाइए। इक्यावन में क्या कहा जा रहा है कि कौन सा खेल जो है रिंग में खेला जाता है? तो मुक्केबाजी जो है रिंग में खेला जाता है, इसको ध्यान रखिए। क्या हो जाएगा? मुक्केबाजी। कबड्डी तो फील्ड में खेला जाता है। <clears throat> आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर बावन को बनाते हैं। बावन में क्या कहा जा रहा है कि हमारे शरीर में कैल्शियम के अवशोषण के लिए कौन सा विटामिन आवश्यक है? तो हमारे शरीर में जो है कैल्शियम के अवशोषण के लिए विटामिन डी बहुत आवश्यक है। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तिरपन को बनाते हैं। जैन दर्शन की शिक्षा देने के लिए किसने जो है पूरे दक्षिण एशिया की यात्रा की? तो जैन दर्शन की शिक्षा देने के लिए जो है किसने पूरे दक्षिण एशिया की यात्रा किया, ये पूछा जा रहा है। तो महावीर ने जो है पूरे दक्षिण एशिया की यात्रा किया था, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौवन को बनाते हैं। किस जो है टाइगर रिजर्व में आर्द्र भूमि के अंतर्गत सबसे बड़ा क्षेत्र है? तो सुंदरबन जो है टाइगर रिजर्व में आर्द्र भूमि के तहत सबसे बड़ा क्षेत्र है। कुल क्षेत्रफल का जो है छियानवे दशमलव छिहत्तर प्रतिशत है, ध्यान रखिएगा। तो क्या हो जाएगा? सुंदरबन। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पचपन को बनाते हैं। पचपन को देखिए, पचपन में क्या कहा जा रहा है कि किसके शासन में जो है सिख खालसा सेना का गठन किया गया? तो रंजीत सिंह के शासनकाल में जो है क्या हुआ था, वहाँ खालसा सेना का गठन हुआ था इन्हीं के शासनकाल में, ध्यान रखिएगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छप्पन को बनाते हैं। भारत के राष्ट्रपति की पद की शपथ कौन दिलाता है? तो भारत के सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश भारत के राष्ट्रपति पद का जो है शपथ दिलाने का काम करते हैं, इसको ध्यान रखिएगा। क्या हो जाएगा? भारत के मुख्य न्यायाधीश। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर संतावन को बनाते हैं। भारतीय संसद में शामिल है, भारतीय संसद में कौन शामिल है? तो भारत के राष्ट्रपति भी शामिल है, राज्यसभा भी शामिल है और लोकसभा भी शामिल है, ये तीनों शामिल है। तो ऑप्शन में दे रखा उपयुक्त सभी, तो यही करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छप अंठावन को बनाते हैं। कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन बिहार में अवस्थित नहीं है? यहाँ पे पूछ रहा है कि नहीं है अवस्थित, ध्यान रखिएगा। तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय है, अवस्थित नहीं है, या रूमटेक मोनेस्ट्री अवस्थित नहीं है, वैशाली का स्तूप अवस्थित नहीं है, अशोक का स्तंभ। तो देखिए विक्रमशिला है, वैशाली का स्तूप है और अशोक का स्तंभ है, ये रूमटेक मोनेस्ट्री यहाँ पे नहीं है, तो यहीं इसका आंसर हो जाएगा। कहाँ नहीं है? बिहार में नहीं है। ये कहाँ है? सिक्किम में है, ध्यान रखिएगा। कहाँ है? ये सिक्किम में है रूमटेक मिनिस्ट्री। तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दो इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उनसठ को बनाते हैं।
उनसठ पढ़िए, उनसठ में क्या कहा जा रहा है कि फिर इस कथन में जो है कौन सही नहीं है। पहला ऑप्शन दे रखा है गुलमेहदी के बीज फटकर बिखरते हैं, तो गुलमेहदी के जो है बीज फटकर बिखरते हैं, ये सही है। दूसरा है जो कमल के फल पानी में बहते हुए एक स्थान से दूसरे स्थान तक चले जाते हैं, तो ये भी चला जाता है। और तीसरा है कपास के बीज पशु के शरीर से चिपक कर एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंच जाते हैं, नहीं, ऐसा नहीं होता है। तो कह रहा है कौन कौन कथन सही नहीं है, तो यही सही नहीं है, बाकी सब सही है। आगे हम लोग बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर साठ को बनाते हैं। साठ को देखिए, साठ में क्या कहा जा रहा है कि खाद्य जो है, थोड़ा इसको और छोटा किया जाए, खाद जो है, खाद के संदर्भ में नीचे दिए गए विकल्पों की मदद से सही उत्तर का चयन करें। तो खाद मिट्टी को जो है ढेर सारा ह्यूमस प्रदान करते हैं। मिट्टी की उर्वरता और फसलों की उत्पादकता बढ़ाने के लिए मिट्टी में मिलाया गया कार्बनिक पदार्थ, पशु खाद, मानव और पौधे के अवशेष अवशेष जो होते हैं, प्राप्त कार्बनिक पदार्थ जिनमें जटिल कार्बनिक रूप में पौधों का पोषक तत्व ये लोग देते हैं। तो यहाँ कहा जा रहा है कि खाद के संदर्भ में नीचे दिए गए विकल्प की सहायता से सही उत्तर का चयन करें। तो कौन होगा सही उत्तर, पढ़ लिए होंगे आप लोग, कमेंट करके बताइए। तो देखिए पहला ऑप्शन देखते हैं, खाद एक कार्बनिक जैविक पदार्थ है, तो हाँ एक जैविक पदार्थ है। दूसरा है खाद पौधे या जंतु के अपशिष्ट से प्राप्त होती है, तो हाँ इनके अपशिष्ट से प्राप्त होती है। और तीसरा है अपघटित खाद्य पदार्थ के रूप में किया जाता है, अपघटित पदार्थ जो है खाद्य के रूप में प्रयोग किया जाता है, तो ये भी सही है। मिट्टी खाद से जो है मिट्टी में ह्यूमस प्राप्त नहीं होती है, नहीं ह्यूमस प्राप्त होता है, यहाँ पे कह रहा है नहीं होती है, तो ये नहीं हो जाएगा, प्राप्त तो होता है ह्यूमस, तो क्या हो जाएंगे ए बी और सी, तो जिस ऑप्शन में होगा वहीं इसका आंसर हो जाएगा। तो यह ऑप्शन चार में है। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इकसठ को बनाते हैं। कहा जा रहा है कि बाढ़ का मुख्य कारण क्या है, तो बाढ़ का मुख्य कारण क्या है, भारी वर्षा, डैम से जो है एक पानी छोड़ना, ये सब क्या है, बाढ़ का कारण है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन ये इसका आंसर, भारी वर्षा ये भी कारण है, बांध से अचानक पानी को छोड़ना और निम्न स्तरीय भूमि, तो क्या हो जाएगा, ये तीनों सही है, तो उपयुक्त सभी हो जाएंगे। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बासठ को बनाते हैं। बीज जो है किसकी उपस्थिति में अंकुरित होता है, बीज के अनु अनुकूलन के लिए जो है उचित मात्रा में जल भी चाहिए, हवा भी चाहिए और सूर्य का प्रकाश भी चाहिए, तो ये तीनों जरूरी है। तो क्या हो जाएगा, उपयुक्त सभी। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तिरसठ को बनाते हैं। छाया होती है, छाया कैसी होती है, छाया का रंग क्या होता है, तो छाया का रंग काला होता है, इसको ध्यान रखिएगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौंसठ को बनाते हैं। मधुबनी चित्रकला किस राज्य से संबंधित है, तो मधुबनी चित्रकला सब जानते हैं कहाँ के, बिहार राज्य के मधुबनी जिला से संबंधित है। तो क्या हो जाएगा, बिहार।
आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर पैंसठ को बनाइए। पृथ्वी का उपग्रह कौन सा है पूछा जा रहा है। तो पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह कौन है? तो चंद्रमा है, इसको ध्यान रखिएगा। क्या है? चंद्रमा है। क्वेश्चन नंबर छियासठ को बनाइए। खाद्य तेल सरसों के किस भाग से प्राप्त होता है? हम लोग जो खाने वाला तेल खाते हैं वो सरसों के किस भाग से प्राप्त होता है? तो बीज से प्राप्त होता है। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर हम लोग सड़सठ को देखेंगे। कहा जा रहा है कि मृदा की सबसे ऊपरी परत क्या होती है? सबसे ऊपरी परत मृदु होते हैं या संरंध्र होते हैं या कम जल धारण करने वाली होती है? तो मृदा के सबसे ऊपरी परत पूछा जा रहा है, तो क्या हो जाएगा? मृदु भी होते हैं और संरंध्र भी होते हैं। तो क्या हो जाएगा? ए और बी, यानी कि ऑप्शन नंबर एक इसका सही हो जाएगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर अड़सठ को बनाते हैं। मनुष्य की हड्डी की कठोर संरचना है, कौन सी है कठोर संरचना मनुष्य की हड्डी की? तो मनुष्य की हड्डी की जो है कठोर संरचना क्या होती है? खोपड़ी होती है। खोपड़ी में जो है उनतीस हड्डियाँ होती है, ध्यान रखिएगा। अस्थियाँ होती है कितने? उनतीस खोपड़ी हो जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर उनहत्तर को बनाते हैं। जीवाणु द्वारा कौन सा रोग होता है? तो जीवाणु द्वारा जो है टिटनेस भी होता है, निमोनिया भी होता है, क्षय रोग भी होता है जिसको हम लोग टीबी बोलते हैं, सिफिलिस भी होता है, डिप्थीरिया भी होता है, प्लेग भी होता है, कोढ़ भी होता है और हैजा भी होता है। हैजा को हम कलरा बोलते हैं। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे? सभी होगा, हैजा भी होगा, टाइफाइड भी होगा और टीबी भी होगा। किससे? तो जीवाणु से। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्तर को बनाते हैं। उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव के बीच में इमेजिनरी लाइन को क्या कहते हैं? जो उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव के बीच जो है इमेजिनरी लाइन है, इमेजिनरी लाइन जो है उसको हम लोग क्या कहते हैं? तो उसको हम लोग वृत्त भूमध्य रेखा कहते हैं। ध्यान रखिएगा, क्या कहते हैं? वृत्त भूमध्य रेखा कहते हैं, वृत्त भूमध्य रेखा कहते हैं। आगे हम लोग बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इकहत्तर को मनाते हैं। इकहत्तर देखेंगे क्या कहा जा रहा है कि जलने में सहायक करने वाली गैस कौन सी है? तो जलने में बिना ऑक्सीजन के आग थोड़े धरेगा, तो क्या हो जाएगा? ऑक्सीजन। आगे हम लोग बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बहत्तर को बनाते हैं। इनमें से बीज से नहीं उगाया जाता है, इनमें से कौन सा जो पौधा है जो कि बीज से नहीं उगाया जाता है? तो गुलाब जो है ये बीज से नहीं उगाया जाता है, बाकी सब जो है बीज से उगाया जाता है। इसके गुलाब के टहनी के काट कर एक दूसरे जगह रोपा जाता है। आगे हम लोग बनाएंगे क्वेश्चन नंबर तैंतालीस को देखेंगे। तैंतालीस में क्या कहा जा रहा है कि नीचे जीभ से संबंधित कार्य दिए गए हैं, सही कूट की सहायता से उत्तरों का चयन करें। तो कह रहा है यह शर्करा को माड़ में बदलती है जीभ, गलत, यह माड़ में नहीं बदलती है। दूसरा, यह खाने में लार मिलाती है, तो हाँ खाने में लार मिलाता है। तीसरा, इसकी सतह पर लार ग्रंथियां होती है, तो हाँ होता है। चौथा, खाने के स्वाद की पहचान करना जीभ का काम है।
तो हाँ ये तो है, लेकिन ये कह रहा है यह खाने में लार मिलाती है तो मिलाता है। और एक मिनट, कह रहा है यह खाने में लार मिलाती है तो मिलाता है। इसकी जो सतह पर, जीभ की सतह पर लार ग्रंथियाँ होती है, ये नहीं होता है। और यह खाने में, खाने के स्वाद की पहचान करता है, हाँ तो ये करता है। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? बी और डी। जहाँ बी और डी है वहीं इसका आंसर होगा। ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौहत्तर को बनाते हैं। निम्नलिखित में से कौन फसल को बर्बाद नहीं करता है? अब पूछ रहा है कि फसल को बर्बाद नहीं करता है, तो जानवर तो करते हैं, पालतू पशु भी करते हैं और कीटाणु भी करते हैं। एक खाद जो है फसल को बर्बाद नहीं करता है। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर पचहत्तर को बनाएंगे। विश्व विकलांगता दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो विश्व जो है विकलांगता दिवस कब मनाया जाता है? तीन दिसंबर को मनाया जाता है। अगर एक दिसंबर को क्या मनाया जाता है? तो एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है। और दो दिसंबर को राष्ट्रीय प्रदूषण दिवस मनाया जाता है। और चार दिसंबर को जो है नौसेना दिवस मनाया जाता है। तो इन सारों को आप याद रखिएगा, चारों ऑप्शन को। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छिहत्तर को बनाते हैं। नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? तो नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? तो कुमार गुप्त थे, इसको ध्यान रखिएगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सतहत्तर को बनाते हैं। कम ताप पर भोजन के भंडारण से उनका पोषण, पोषक तत्व जो है क्या हो जाता है? तो कम ताप पर जो है भोजन के भंडारण से उनका पोषक तत्व पूछा जा रहा है, तो क्या हो जाएगा? उसका पोषक तत्व पर क्या होगा? कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा कम भंडारण से। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर को बनाइए। पौधा मिट्टी से क्या प्राप्त करता है? तो पौधा जो है मिट्टी से ऑक्सीजन, खनिज लवण तथा कार्बन डाइऑक्साइड प्रकाश संश्लेषण के लिए इसको बहुत आवश्यक है। इन सारे चीज़ इनके द्वारा पौधा अपना क्या करते हैं? तो भोजन बनाते हैं। तो यहाँ क्या हो जाएगा? खनिज लवण। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन को बनाइए। फुटबॉल पानी में तैरता है क्योंकि? फुटबॉल पानी में क्यों तैरता है? आर्किमिडीज के सिद्धांत के अनुसार कोई भी वस्तु जल में तैरती है यदि किसी वस्तु का घनत्व जल के घनत्व से कम है, उदाहरण फुटबॉल, बर्फ, जहाज, क्या हो जाएगा? उसका घनत्व जो है जल के घनत्व से कम होता है तब ही तैरता है। तो यहाँ पे क्या इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बताइए आप लोग। तो उसमें हवा भरी रहती है फुटबॉल में। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अस्सी को बनाते हैं। नरोरा परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में स्थित है? तो नरोरा परमाणु ऊर्जा स्टेशन जो है उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर में परमाणु ऊर्जा ये संयंत्र है। तो क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर में स्थित है, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इक्यासी को बनाते हैं। मानस राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो मानस जो है राष्ट्रीय उद्यान है कहाँ है? असम में, इसको ध्यान रखिएगा। कहाँ है? असम में है।
आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बिरासी को बनाते हैं। विश्व की सबसे ठंडा स्थान दक्षिण में कहाँ स्थित है? तो विश्व की सबसे ठंडा स्थान दक्षिण में कहाँ स्थित है? तो अटलांटिक में जो है स्थित है, इसको ध्यान रखिएगा, अटलांटिक में स्थित है। क्वेश्चन नंबर तिरासी को बनाइए। Methane gas, carbon dioxide gas, hydrogen gas, hydrogen sulphide gas, ये किसका मिश्रण है? तो ये सब जो है मिश्रण किसका है? बायोगैस का मिश्रण है, ध्यान रखिए। क्या हो जाएगा? बायोगैस। क्वेश्चन नंबर चौरासी को बनाइए। निम्नलिखित में से कौन जो है भारत का राष्ट्रीय पक्षी है? तो मोर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट कहा जा रहा है कि चिमटा किस प्रकार का उदाहरण है? चिमटा, चिमटा के बारे में बताइए। तो चिमटा जो है तृतीय श्रेणी का उत्तोलक है, वंशी भी है, मनुष्य का हाथ भी होता है, ध्यान रखिएगा। तो क्या हो जाएगा? तृतीय श्रेणी का लीवर, मनुष्य का हाथ भी तृतीय श्रेणी का है और वंशी भी जिसे हम लोग मछली उछली करते हैं, बंसी टाइप का जो रहता है। क्वेश्चन नंबर छियासी को बनाइए। कुछ ऐसे पौधे हैं जो चूहे, मेढकों, कीड़ों मकोड़ों, छोटे जीवों का शिकार करते हैं, इन्हें जो है नेपथीन सबसे ज़्यादा मशहूर है। यह पौधा भारत के किस राज्य में मुख्यतः पाया जाता है? तो यह पौधा जो है भारत के किस राज्य में पाया जाता है? तो मेघालय में पाया जाता है, इसको ध्यान रखिएगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सतासी को बनाते हैं। पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है, कहाँ से कहाँ घूमती है पृथ्वी अपने अक्ष पर भैया? तो पृथ्वी अपने अक्ष पर जो है पश्चिम से पूरब घूमती है, इसको ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी को बनाइए। निम्नलिखित में से किस कार्य से हृदय की धड़कन तेज होती है? तो दौड़ने से क्या होगा? हृदय की धड़कन तेज हो जाती है, तो क्या हो जाएगा? दौड़ना। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 89 जो मिड डे मील से है, मध्यान्ह भोजन से है। तो कहा जा रहा है कि किन कक्षाओं के बच्चों के लिए दिया जाता है मध्यान्ह भोजन? तो मध्यान्ह भोजन जो है कक्षा एक से लेकर के आठ तक के सभी बच्चों को दिया जाता है, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नब्बे बनाइए। आक के बीज का प्रकीर्णन कैसे होता है? तो आक के बीज का प्रकीर्णन हवा के द्वारा होता है, ध्यान रखिएगा। किसके द्वारा? तो हवा के द्वारा। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इक्यानवे को बनाते हैं। इक्यानवे में क्या कहा जा रहा है कि हरे पौधे प्रकाश संश्लेषण हेतु नहीं चाहिए, इसको क्या नहीं चाहिए? तो इसको जो है प्रकाश संश्लेषण हेतु क्या नहीं चाहिए ये पूछा जा रहा है। तो प्रकाश संश्लेषण हेतु अंतिम उत्पाद में जो है एच टू ओ एवं ऑक्सीजन मुक्त होती है, लेकिन इसको जो है खनिज लवण नहीं चाहिए, ध्यान रखिएगा प्रकाश संश्लेषण में सिर्फ। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बानवे को बनाते हैं कि इस पौधे की पत्ती से नया पौधा निकलता है। तो पत्थर चट्टा एक पौधा होता है जिसके पत्ती से जो है नया पौधा निकलता है, ध्यान रखिएगा। क्या हो जाएगा? पत्थर चट्टा।
क्वेश्चन नंबर तिरानवे को बनाइए। छाया की लंबाई किस पर निर्भर करती है? तो छाया की लंबाई जो है वस्तु के प्रकाश के स्रोत के बीच के कोण पर निर्भर करता है। वस्तु और प्रकाश स्रोत के बीच के कोण पर निर्भर करता है छाया की लंबाई। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौरानवे को बनाते हैं। प्रतिशत के हिसाब से वायुमंडल का मुख्य घटक कौन सा है? तो अगर देखा जाए तो वायुमंडल का मुख्य घटक पूछा जा रहा है यहाँ पे कौन कौन सा है। तो हाइड्रोजन कितना, सॉरी नाइट्रोजन कितना होता है? तो अठहत्तर प्रतिशत होते हैं नाइट्रोजन, नोट आउट कर लीजिएगा कितना होता है, अठहत्तर प्रतिशत। और ऑक्सीजन इक्यासी प्रतिशत और कार्बन डाइऑक्साइड जीरो दशमलव जीरो तीन प्रतिशत और आर्गन जो है जीरो दशमलव जीरो नौ प्रतिशत होते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि मुख्य घटक, तो मुख्य घटक कौन हो जाएंगे बताइए? नाइट्रोजन, जो कि नाइट्रोजन का कितना प्रतिशत होता है? अठहत्तर प्रतिशत होता है, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर पंचानवे बनाएंगे। कहा जा रहा है कि ऋग्वेद किस भाषा में है? ऋग्वेद जो है किस भाषा में है, बताएंगे क्या होगा इसका आंसर। ऋग्वेद जो है वैदिक संस्कृत में है, वैदिक संस्कृत भाषा में है, इसको ध्यान रखिएगा। ऋग्वेद, इसमें जो है कुल दस मंडल होते हैं। कितने मंडल होते हैं? तो दस मंडल होते हैं। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छियानवे को बनाते हैं। बुद्ध ने अपना पहला जो है उपदेश कहाँ दिया था? तो गौतम बुद्ध ने जो है अपना प्रथम उपदेश जो है सारनाथ में पांच ब्राह्मणों को दिया था। बुद्ध ने अपने जीवन काल में सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिया है? तो श्रावस्ती में दिया है सर्वाधिक। बुद्ध ने पाली भाषा में उपदेश दिया था कहाँ? तो ध्यान रखिएगा क्या हो जाएगा यहाँ पे बताइए, झांसी, सारनाथ, बोध गया, लाहौरिया। तो यहाँ पे सारनाथ हो जाएंगे। इनमें से कौन जो है मौर्य वंश का महत्वपूर्ण शासक नहीं है पूछ रहा है। मौर्य वंश का महत्वपूर्ण शासक नहीं है तो पुष्यमित्र शुंग जो है, पुष्यमित्र शुंग जो है ये मौर्य वंश का तो शासक है ही नहीं, बाकी सब है। चंद्रगुप्त मौर्य है, बिंदुसार है, अशोक है, तो ध्यान रखिएगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अंठानवे को बनाते हैं। नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही विकल्प का चयन करें। मैं डैश के मोलन गांव से आई हूँ, हमारे यहाँ बहुत बारिश होती है, इसलिए हमारे घर जमीन से लगभग दस से बारह फीट ऊंचे बने होते हैं या मजबूत बांस के खंभों पर बने होते हैं। ये किस जिला की बात होती है ये पूछा जा रहा है। तो क्या हो जाएगा बताइए आप लोग, कहाँ होता है ऐसा कंडीशन? असम में होता है, ध्यान रखिए कहाँ? असम में होता है। मोलन गांव असम में जो है सोनी सोनितपुर जिले में जो है ये स्थित है, इसको ध्यान रखिएगा। असम में भारी जो है वर्षा होता है और वहाँ जो है घर जो है ज़मीन से लगभग दस से बारह फीट ऊपर बने होते हैं। तो काहे बना रहता है? क्योंकि वहाँ भारी वर्षा होता है ताकि बाढ़ से बचे। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर निन्यानवे को बनाते हैं। चीनी यात्री फाहियान भारत की यात्रा किसके शासनकाल में किया? तो चीनी यात्री फाहियान जो है चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में यात्रा किया है, इसको ध्यान रखिएगा।
आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सौ को बनाते हैं। भारत में पहली महिला, भारत में पहली महिला राज्यपाल कौन बनी? तो भारत में जो है पहली महिला राज्यपाल सरोजिनी नायडू, जो कि उत्तर प्रदेश की है, ध्यान रखिएगा। क्या हो जाएगा? सरोजिनी नायडू। अगर मुख्यमंत्री पूछता तो कौन? सुचेता कृपलानी, ये भी उत्तर प्रदेश की है, तो ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 101 बनाइए। भारत के किस स्मारक ने अपना राष्ट्रीय प्रतीक चुना है? तो भारत ने जो है सारनाथ को अपना राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में चुना, इसको ध्यान रखिए। क्या हो जाएंगे? सारनाथ। क्वेश्चन नंबर 102 को बनाइए। पूछा जा रहा है कि नाथुला दारा का रास्ता प्राचीन काल में किस नाम से जाना जाता था? तो नाथुला दारा का जो है रास्ता प्राचीन काल में सिल्क मार्ग के नाम से जाना जाता था। किस मार्ग के नाम से? सिल्क मार्ग के नाम से। और तीसरा में है जो कथन और कारण है, कथन वन को पढ़िए, पढ़िए लीजिए पहले। हम जो है अपनी आंखों से बहुत कुछ कह सकते हैं, ये कह रहा है कथन एक। और जो है आंखों से बहुत कुछ कह सकते हैं। दूसरा कह रहा है छोटे बच्चे तो बोलना सीखने से पहले ही कितना कुछ कहते हैं, चेहरे से कहते हैं, हाथों से कहते हैं। एकदम बात सही है। छोटे जो बच्चे होते हैं बोलने से पहले आंखों से, चेहरों से, हाथों से बहुत कुछ कहता है। तो दोनों कथन सही हो जाएगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 104 की तरफ बढ़ते हैं। हवा, चोब, ड्रमस्टिक और द्विफल मेपिल के बीजों की लंबाई लंबी दूरी तक ले जा सकती है क्योंकि इनमें क्या होते हैं, ये पूछा जा रहा है। तो सहजन और मेपल जो है के बीज में जो है पंख होते हैं, बीजों में जो है पंख होते हैं, जो इन्हें हवा से जो है क्या होता है लंबी दूरी तक आसानी से ले जाने में मदद करती है। तो ध्यान रखिएगा क्या हो जाएगा, सपक्ष बीज। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 105 को बनाते हैं। भारत में जो है मुद्रा छापने तथा जारी करने का अधिकार किसको है? तो ये जो है किसको है? भारतीय रिजर्व बैंक को है, बाकी किसी को नहीं है। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 106 को बनाते हैं। राजस्थान के राजपूत राजा सवाई जयसिंह द्वारा 18वीं शताब्दी में बनवाई गई खगोलीय प्रेक्षशाला का नाम क्या है? तो जयपुर में है जो है जंतर मंतर एक खगोलीय अवलोकन स्थल है, जिसे अंबर और जयपुर के महाराजा सवाई जयसिंह के द्वारा 18वीं शताब्दी में इसको शुरुआत में बनाया गया था। इसमें लगभग जो है 20 मुख्य स्थिर उपकरणों का एक सेट शामिल है। तो कहाँ है ये? जंतर मंतर हो जाएंगे। इसका नाम क्या है? जंतर मंतर। क्वेश्चन नंबर 107 को बनाएंगे जो कि कथन और कारण से है। कथन एक को पढ़िए। कहा जा रहा है कि स्थानीय स्तर पर गाई गाई या सुनाई जाने वाली पानी से जुड़ी कविता और गीत कक्षा में साझा किया जाना चाहिए। तो हाँ, किया जाना चाहिए।
तो एकदम बात सही है। दूसरा कह रहा है कि इससे अपने समुदाय को ज्ञान और कला के प्रति बच्चों को लगाव बढ़ेगा, तो ये भी बढ़ेगा, तो दोनों कथन सही हो जाएगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 108 को बनाते हैं। भारतीय मुद्रा का नाम रुपया जो है किसने दिया था? तो भारतीय मुद्रा का नाम रुपया जो है कौन दिया था? तो शेरशाह सूरी ने दिया था, इसको ध्यान रखिएगा, शेरशाह सूरी ने दिया था। क्वेश्चन नंबर 9 को बनाइए। तंबाकू चबाने से मुख्यतः कौन सी बीमारी हो सकती है? तो तंबाकू चबाइएगा तो क्या हो जाएगा? कैंसर हो जाएगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 110 को बनाते हैं। अधि यानी कि लीप वर्ष में कितने दिन होते हैं ये पूछा जा रहा है। तो लीप वर्ष में जो है 366 दिन होते हैं, सब कोई जानता है। आगे हम लोग बनाएंगे 111। 11 में क्या कहा जा रहा है कि कौन सा कथन सही है, कथन पढ़ के जवाब देना है। पहला कथन देखिए कि उर्वरकों के अधिक उपयोग से फसलों की अच्छी उपज होती है, साथ ही साथ मिट्टी की उर्वरता भी बढ़ती है। गलत, अच्छी उपज तो होती है लेकिन मिट्टी की उर्वरता नहीं बढ़ती है। दूसरा ऑप्शन देखेंगे, मिट्टी की उर्वरता बनाए रखने के लिए हमें जैव खाद के स्थान पर उर्वरकों का उपयोग करना चाहिए। गलत, हमें अधिक से अधिक जो है जैव खाद का ही उपयोग करना चाहिए। तीसरा ऑप्शन देखेंगे, कहा जा रहा है कि दो फसलों के बीच में जो है खेतों को कुछ समय के लिए बिना कुछ उगाए छोड़ देना चाहिए ताकि जमीन की उर्वरता बनी रहे। तो एक मिनट, इसको देखा जाए क्या कह रहा है, कौन सा कथन सही है। तो तीसरा ऑप्शन कह रहा है कि फसलों के बीच जो है खेतों को कुछ समय के लिए बिना कुछ उगाए छोड़ देना चाहिए ताकि मिट्टी मिट्टी के जो है उर्वरता बनी रहे। तो बिना कुछ उगाए छोड़ दीजिएगा तो क्या हो जाएगा, बंजर हो जाएगा। तो चौथा कह रहा है उर्वरक के उपयोग से मिट्टी के गहन एवं जल अवशोषण की क्षमता में वृद्धि होती है। तो हाँ, यही सही आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, उर्वरक के उपयोग से मिट्टी के गहन एवं जल अवशोषण की क्षमता में वृद्धि हो जाती है। तो ऑप्शन नंबर इसका चार करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 112 को बनाते हैं। लाखों वर्ष पहले जो है पौधों और जानवरों के दफन किए गए अवशेषों को जाना जाता है, किस नाम से जाना जाता है? 112 बताइए। तो ये जो है जीवाश्म ईंधन के रूप में जाना जाता है। लाखों वर्ष से पहले दब गए थे अवशेष, जानवर और पेड़ पौधे के अवशेष को अवशेष को। क्वेश्चन नंबर 113 बनाइए। कोणार्क के जो है प्रसिद्ध सूर्य मंदिर का निर्माण किसने कराया? तो कोणार्क के सूर्य मंदिर जो है उड़ीसा के पुरी जिले के जो है कोणार्क में तेरहवीं शताब्दी में सूर्य मंदिर का निर्माण जो है कौन कराया था? नरसिंह देव प्रथम ने कराया था। ध्यान रखिए, क्या हो जाएगा, नरसिंह देव प्रथम ने कराया था। यहाँ दिया है नरसिम्हा, तो क्या हो जाएगा, नरसिम्हे हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह को बनाइए।
हाल ही में खोजे गए ग्रह ग्रही का इकतीस बासठ जीरो वन का नाम किस जो है प्रसिद्ध हस्ती के नाम पर रखा गया? तो किस प्रसिद्ध हस्ती के नाम पर रखा गया? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो मलाला यूसुफजई के नाम पर रखा गया है। ग्रहिका जो है इकतीस बासठ जीरो एक हस्ती के नाम पर रखा गया है। प्रसिद्ध जो क्या है ग्रहिका है, जो कि मलाला यूसुफजई के नाम पर रखा गया है। वही मलाला यूसुफजई, क्या जानते हैं इनके बारे में? जो आवाज़ उठाई थी लड़कियों को पढ़ने के लिए, जो नोबेल शांति पुरस्कार के विजेता भी है। आगे हम लोग बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 115 को बनाते हैं। 115 में क्या कहा जा रहा है कि भारत सरकार के नए एलपीजी कनेक्शन के लिए कौन सी ऑनलाइन योजना शुरू की गई है? तो हाल ही में जो है भारत सरकार के द्वारा केंद्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री ने जो है नई दिल्ली में एक ऐप लॉन्च किया। उस ऐप का नाम क्या है? सहज। तो सहज के द्वारा जो है ऑनलाइन योजना शुरू किया गया। इसके द्वारा आसानी से जो है एलपीजी कनेक्शन आप ले सकते हैं। आगे हम लोग बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 116 को बनाते हैं। European Organisation for Nuclear Research यानी कि CERN द्वारा किस एशियाई देश को जो है एसोसिएट मेंबरशिप स्टेटस प्रदान किया गया है? तो ये जो है हाल फिलहाल में 2015 में जो है पाकिस्तान को परमाणु अनुसंधान के लिए यूरोपीय संगठन जिसको CERN कहा जाता है, इसके द्वारा जो है औपचारिक रूप से सहयोग सहयोगी सदस्य का जो है एक दर्जा दिया गया था। तो ध्यान रखिएगा किसको? पाकिस्तान को। कब? 2015 में। ध्यान रखिएगा कब? 2015 में। आगे हम लोग बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 17 को बनाते हैं। कहा जा रहा है कि कौन सा युग्म सही है, बताइए। तो विटामिन ई प्रजनन, तो विटामिन ई को जो है कभी कभी रोगाणुरोधी विटामिन भी कहा जाता है, इसको ध्यान रखिएगा। और यह जो है प्रजनन अंगों के समान जो है कामकाज को बनाए रखता है और शानदार एंटी ऑक्सीडेटिव गुण भी प्रदर्शित करने का काम करता है। तो ये युग्म सही है, बाकी जो है एक भी सही नहीं है। विटामिन सी और ए सब उल्टा पुल्टा दे रखा है, तो इसमें चूज करना है क्या चीज़ सही, तो क्या हो जाएगा? विटामिन ई और प्रजनन। क्वेश्चन नंबर 118 को बनाइए, सही का चयन करना है ऑप्शन देख करके, बताइए। इसको और छोटा किया जाए। ऑप्शन पढ़ते हैं 118। कहा जा रहा है 118 में कि शेर के अगले पैर के नखर छोटे होते हैं जिन्हें वह पादांगुलियों के अंदर खींचकर छिपा सकता है। ऐसा शेर तो कर ही नहीं सकता है। दूसरा, हिरन के लंबे कान उसे शिकारी की गतिविधि को जानकारी देता है, तो ये तो देता है। तीसरा, हिरन के सिर के पार्श्व में दोनों ओर स्थित आंखें प्रत्येक दिशा में देखकर खतरा महसूस कर सकती है, तो हाँ ये कर सकती है। तो क्या हो जाएगा? बी और सी इसका आंसर हो जाएगा। जिस ऑप्शन में होगा वही आंसर होगा। देख लीजिए किस में है, 4 में है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 119 को बनाते हैं।
एक सौ उन्नीस में क्या कहा जा रहा है कि पक्षियों के उड़ान के अनुकूलन कौन से हैं, बताइए। शरीर का वजन कम करने वाली खोखली हड्डियाँ, उनके शरीर को ढकने वाली पंख, मजबूत पूंछ के साथ उड़ने में सहायक शरीर और मजबूत मांसपेशियों वाले पंख। यानी कि पक्षियों को उड़ने के लिए कौन कौन सहायता करता है, ये पूछा जा रहा है। तो पक्षियों को उड़ने के लिए जो है शरीर का वजन कम करने वाली खोखली हड्डी होता है उसमें, ये भी सही है। उनके शरीर को ढकने वाला पंख, ये भी सहायता करता है उड़ने में। मजबूत पूंछ जो होता है उड़ने में सहायता करता है, ये भी सही है। और मजबूत मांसपेशी वाले पंख होते हैं, तो क्या हो जाएगा, एक दो तीन चार सब सही है। तो जो सब में होगा वही इसका आंसर होगा, यानी कि चार ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर 120 जो कि आज का ये लास्ट क्वेश्चन है, कहा जा रहा है कि मानव शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा न्यूनतम मात्रा कितनी होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर 120 को फिर से देखिए, ये आप लोगों के लिए बना करके इसका क्या आंसर होगा कमेंट कीजिएगा। 120 में क्या कहा जा रहा है कि मानव शरीर में जो है हीमोग्लोबिन की न्यूनतम मात्रा कितनी होनी चाहिए। 12 ग्राम, 8.5 ग्राम पर जो है डेका कैलोरी, या जो है 16 ग्राम पर डेका कैलोरी, या 11 ग्राम पर डेका कैलोरी। तो जो है क्या होना चाहिए, डेसीलीटर, डेसीलीटर होना चाहिए। डेसीलीटर में दे रखा है, यानी कि पूछा जा रहा है कि मानव जो है शरीर में हीमोग्लोबिन जो होता है उसकी न्यूनतम मात्रा कितनी होना चाहिए। 12 ग्राम जो है डेसीलीटर होना चाहिए, या 8.5 ग्राम डेसीलीटर होना चाहिए, या 16 ग्राम डेसीलीटर होना चाहिए, या 11 ग्राम डेसीलीटर होना चाहिए। तो क्या होगा इसका आंसर, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपके कमेंट का हमें इंतजार रहेगा, आंसर आप लोग कमेंट करके दीजिएगा। बाकी इसका मैथ और रीजनिंग का जितने क्वेश्चन थे हमने जो है इसके कम्युनिटी बॉक्स में लगा दिया है। चैनल पर जाइए, एक ऑप्शन होगा, वीडियो के आगे पीछे कीजिएगा तो कम्युनिटी बॉक्स दिखाई देगा। कम्युनिटी बॉक्स में जो है मैथ और रीजनिंग का हमने पीडीएफ डाल दिया है, वहाँ से आप लिंक पर क्लिक करके डाउनलोड करके बना लीजिए। और उसका आंसर हम कल अपलोड करेंगे मैथ और रीजनिंग का, इस सेट का। और इस वीडियो को अन्य साथियों तक जरूर पहुंचा दें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए और साथ देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Hind, जय भारत।